तो आज सेवन दे की सुरुवात होती है एक लंबे से बाइक राइड के साथ जिस्ट प्रकॉज मैं अपने कंपनी के काम से आउट अफ सिटी था और मैं पहुंच जाता हूं इस खूब सूरस से नर्शनी में जहां ना जाने कितने तरह के प्लाइंट से बने वन है और ना सिर्फ प्लाइंट यहां पें अलग अलग तकी बहुत सारे प्यारे डिजाइनर गंबले रखे होते हैं जिनें आप अलग अलग जगह पे कस्टमाईज करके लगा सकते हैं और यहां पर plant के लिए soil भी available होती है जो कि बहुत अच्छी quality की होती है जिसमें अगर आप plant लगाएंगे तो वो बहुत जादा time तक चलेगी और वैसे आया तो होता हूं मैं बस एक specific plant लेने पर अब मैं यहां बहुत confused हो जाता हूं क्योंकि यहां मैं देखता हूं बहुत सारे अलग-अलग types के plant और सारे ही प्यारे लग रहे होते हैं बस मन करता है कि इन्हें से सबसे एक एक पीस उठा के अपने घर पे ले जाके अपने घर में लगा लो ताकि हमेशा मैं nature के पास महसूस कर ज़कू है as you know मुझे बच्पन से इन नेचर से बहुत ज्यादा लगाऊ है अब सच बता हूँ तो यहां पे इतनी ज्यादा plants है कि मैं एक एक करके specific उनके बार में बता नहीं सकता और यह चीज़े पॉसिबल ही नहीं है क्योंकि व्लॉग दो-तीन घंटों का हो जाएगा तो आप खुद ही देख लिए यहां पे क्या-क्या चीज़े available है और साथ ही nature क कुछ नजारों को भी enjoy कर लेजी सबस्क्ष करें में पुद ही लिए इसाम कि मैं पुद भी लारों कि ऑुद ही दो, यहां सकतर है और सुन्यक्तों को भी दो ही लाव आप खुद टिए यहां राव जारों को नहीं है गलुद तो इस पूरे नरसरी को एक्स्प्रोर करने के बाद हमें चार पार प्लाइंट्स पसंद आते हैं और फाइनली हम उन्हें ले ले लेते हैं जिनकी फोटोज मैं इंस्टाग्राम पे डाल दूगा बाइदे वे मेरा इंस्टाग्राम भी सेम नेम से है तो आज के ब्लॉक को यह इन करते हैं मिलता हूं कल किसी अच्छे प्लेस पर तब तक के लिए बाइज